नमस्का जनरपबाद में आपका स्वागत है आपके सहर की खबरों के साथ मैं हूँ है मेंदर सिंग रामपूर से सांसद आजम खान का पूरा परिवार महिला था ने पहुंचा यहां आजम खान ने SIT के समक्ष अपने ब्यांदर्ज कराए आजम खान ने 150 से 200 जवाब दिये बाहर आने के बाद सपा सांसद मेडिया से रूबरू हुए उन्होंने का कि यह चार बीगे जमीन का मामला है प्रजासन हटकर सवाल पूछ रहा है सांसद आजम खान ने कहा कि क्या हम मुर्गी चोर हैं क्या हम बोमाफिया हैं हम किताबे चोर हैं हमें प्रताडित किया जा रहा है जांच के नाम पर हमें बुला कर जलील किया जा रहा है हमें सरकार अगर इजाज़त दे तो हम यहीं टेंट लगा कर रहना सुरू कर दें जब तक पूश्ताच पूरी नहीं होगी तब तक हम नहीं जाएंगे साथ ही बिना नाम लिये भारती जन्ता पार्टी को भी आड़े हाथ लिया उन्होंने का कि उनके कैंडिडेट को हरा कर हमने चुनाव जीता इसी का बदला हमसे लिया जा रहा है अब सांसद आजम खान ने एक हपते का समय मांगा है आपको बताते चलें कि आजम खान के परिवार सहीत आलिया गंजवाले मामले पर पूछाच कर रही है रामपुर में एक उवक को पीम मोधी पर अबद्र टिपड़ी करना भारी पड़ गया ये घटना जिले की कोदवाली टांडा चेत्र के चो की दड़ियाल की है एक वारल वीडियो के आदार पर भाजपाकार करताओं ने कोदवाली पहुच कर आरोपी इवकों की गरफतारी की मांग की भाजपाकार करताओं ने एक पत्र कोदवाली प्रिवारी दुरगा सिंग को दिया जिस पर पुलिस ने आरोपियों के खिलाब मुकदमा पंजी करत कर एक आरोपी को ग्रफतार कर लिया है वहीं दूसरा आरोपी अभी भी पुलिस की पहुंच से फरार चल ला है जिसकी ग्रफतारी की कारवाई को लेकर पुलिस आस्वासन दे रही है सपा अध्यक्स अख्लेश यादब के निर्देश पर समस्त तैसीलों परकार करताओं ने मौझूदा सरकार के ब्रोध में एक दिपस ये धर्णा दिया सपा नेता राम बहदुर यादब ने कहा कि अखलेश सरकार ने कई विकासकार किये उन्होंने सपा सरकार की उपलब्दियां गिनाते हुए समाजवादी पाटी के राश्टिया देक्च की तारिफ की यादब ने कहा कि टाइगर रिजर्व जंगल से सेर निकल कर गाउं में घुस गया खेतों में काम कर रहे किसानों को आया दिन निवाला बना रहा है ये बहुत चिंता जनक भी से है सरकार ने अभी तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया है कारकरम में से बिजली की बड़ी दरें पेटोल डीजल रसोई गैस और यातायात नियमों के नाम पर जुर्मानेक ने कमर तोड़ दी है कानपुर दियात की मुजा नगर पुलिस को बड़ी सबलता हाथ लगी है बहान चेकिंग के दोरान पुलिस ने बहान चोर गिरो का भाना फोड किया है पुलिस ने चोरी की आठ मोटर साइकलों को बरामत कर पांच सातिर चोरों को ग्रफतार भी किया है ग्रोह का भाना फोल करने वाली पुलिस टीम को SP अनुराग वत्स ने 5000 रुपाय का पूस्तकार देने की गोशना किये ये थाना भोगनिपूर छेतर में ये एक अच्छा गुड़वाग हमारे अडिशनल SP साब और CEO भोगनिपूर के निर्दिशन में हुआ है जिसमें ऐसे चो मुशानगर की टीम ने ये गुड़वग किया है जिसमें की चोरी की आठ मोटरसाइकले बरामत की गई है और इसमें पाँच अब्युक्तों को पकड़ने में सफलता प्राप्त की है ये पाँच अब्युक्त बड़े शातिर किसम के चोर हैं जो मोटरसाइकलों को चुराने में लगातार involved थे ये कानपुर देहात और कानपुर नगर से मोटरसाइकले चुरा रहे थे सबसे पहले दो मोटरसाइगलों पर इन पाश लोग फिरिफटार किया गया उसके बाद इनकी निशान दरी पर जो अजय है जो इस पूरे गैंग का सर्गना है बाकी छी मोटरसाइगल बसके बरामत किया गई है और अब हम कोशिश कर रहे हैं कि इन सभी मोटर साइकलों को कनेक्ट किया जाए जब यह चोरी हुई है तो किस स्थाने में मुकदमा लिखा गया है उन मुकदमों को जब कनेक्ट इसमें किया जाएगा तो इनका लंबा अपरादी की थियास निकल किया आएगा और उन मुकदमों के आधार पर इस पूरे गैंग के खिलाफ हम लोग गैंग सरेक्ट में कारवाई करने चारे हैं जी हाँ जैसे इस टीम ने अच्छा काम किया इसमें जो सब इस्पेक्टर है अरुन कुमार उन्होंने इसमें अच्छी भूमिका नहीं वाई है इस पूरी टीम को अमारे तरफ से पांचार का नाम दिया जा रहा है दूसर ने जंता से अपने लिए बोट भी वाना के अपना सेबक बना दो मुकमंदी जी को सवधार दना दो ये दिवें सी जी ये दीके शर्मादी अपना धर छोड़के ये मुश्या तक चरती यहां रामपुर में डेरा डाले है इनका सीना अपना डाल के फक्रते चोड़ा कर दो जबी उत्तर कर देज में जाए तो इसे मोदी जी कह दे के आओ मेरे लाल तुम्हें कदिया रामपुर में कमाल है जी बिजनोर में मिलाप्टी मिठाई का कारोबार फलता फुलता नजर आ रहा है ऐसे में प्रसासन नकली मिठाई के खिलाफ अभियां तेज कर दिया है उपजिला दिकारी नजीवाबाद ने खाद सुरक्षा विवाग की टीम के साथ नजीवाद थाने छेतर के मचली पर लेकर जांच के लिए भेज दिया है SDM ने मिलाप्टी पाएगे रसगुलों को नस्ट करने के आदेश खाद सुरक्षा विवाग की टीम को दिये उधर छेतर में SDM द्वारा प्लास्टिक का सामान बेचने वाले दुकंदारों के खिलाब भी कारवाई की गई इस तोरा इलाके के दुकंदारों में हलकम को मचा रहा है महत्मा गांदी के 150 वी जैंति के अफसर पर MSW कॉलेज के छातरों ने सक्सता अवियान चलाया दाहुद के गोधरा रोड पर कारकरम आयोजित किया गया जिसमें कॉलेज के 200 से 250 चातरों ने भाग लिया कारकरम का उद्देश प्लास्टिक प्रदूशन के प्रती लोगों को जागरू करना था सभी छातरों ने बड़े उत्सा के साथ कारकरम में भाग लिया दाहुद जिले के गोधरा रोड इलाके में इस्तित्प पान के गल्ले, चाय की दुकान, और किराय की दुकानों पर छातरों ने जाकर प्लास्टिक मुक्तव ज्यान के बारे में जानकारी दी इस मौके पर सभी प्रोफेसर एनेस यस विभाग के प्रोफेसर मितेस भाई भी उपस्तित थे कारकिरम में दाउद नगर पालिका ने भी अपना सहयोग दिया इस मौके पर MSW कॉलेज के आचार डाक्टर रजु भाई के भूरिया ने भी धारतियों को प्रतिग्या दिलाई कि अब इस कारेकरम के चुपलेज पर शाथ करें लिए कि सभी चात्राओं के साथ प्लास्टिक मूप बनाएंगे और सभी जो गले फान के गले दुकाने जहां पर जो प्लास्टिक यूज करते हूं को मनाएंगे कि आप ये प्लास्टिक बंद करें जिसकी वज़े से जो प्लास्टिक बंद करें जो अबी नहीं थी में तो वो प्लास्टिक बंद करें ख़बरों का सिस्तरा जारी रहेगा देखते रहिए जन प्रवाद नमस्का